ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः। नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब? बहुत स्वागत है आपके अपने ही चैनल इंस्पिरेशन ऑफ Prerna में।
दोस्तों, हर इंसान यही चाहता है कि वो अपनी ज़िंदगी में खूब तरक्की करे, खूब उन्नति करे, उसके घर में खूब बरकत हो, उसके संसार खुशियों से भरा रहे, उसकी ज़िंदगी में कभी कोई कष्ट, दुख, तकलीफ़ नहीं आए। बरकत, क्या मतलब है इस शब्द का? बरकत का मतलब ये बिल्कुल नहीं होता कि पैसों की बारिश होने लगेगी या आप सीधे अमीर हो जाएँगे या आपके पास अभी कुछ नहीं है तो कल सब कुछ हो जाएगा। बरकत का मतलब ये होता है कि आप आज जहाँ हैं, कल आप उसके आगे हो जाएँ या आपके घर में जो भी धन आ रहा है वो खाने के बाद, थोड़ा भविष्य के लिए बचाने के बाद और थोड़ा दान करने के बाद भी आपके पास धन बच रहा है और आपकी ज़िंदगी खुश और खुशहाली से बीत रही है। बरकत का अर्थ होता है कि जब हम अपनी ज़िंदगी में हमारे घर में जितने भी पैसे आ रहे हैं, उसमें हमारा पूरा परिवार अच्छे से गुजारा कर पा रहा है और उसके साथ साथ थोड़े से पैसे हम अपने फ्यूचर के लिए, अपने भविष्य के लिए बचा पा रहे हैं, इसे हम बरकत कहते हैं। शास्त्रों में बताया गया है कि ईश्वर हमें इतना दे कि जिसमें हम अपने परिवार का पालन पोषण भी कर सकें, आगे के लिए कुछ बचा सकें और साथ साथ साधु भूखा ना जाए, यानी कि कुछ दान दक्षिणा कर सकें या हमारे घर में जो आए उसको खाली हाथ विदा ना करें, इतने पैसे हमारे पास हों तो हम अपनी ज़िंदगी में बरकत समझते हैं, हम समझते हैं कि हमारी ज़िंदगी में सब अच्छा हो रहा है। दोस्तों, रोज़ की ज़िंदगी में कुछ ऐसे काम होते हैं जिन्हें हमें ज़रूर करना चाहिए और हमारी इन्हीं छोटी गलतियों की वजह से हमारे घर की बरकत रुक जाती है। जो भी पैसे आते हैं वो बर्बाद हो जाते हैं, कभी बीमारी में लग जाते हैं या हमें उधार लेना पड़ता है जिसकी वजह से जो पैसे आते हैं वो वहाँ चले जाते हैं या पैसे फिजूल में ही बर्बाद होते रहते हैं और हम अपने भविष्य के लिए कुछ भी बचा नहीं पाते। बहुत छोटी छोटी तीन बातें हैं जो मैं आज आपको बताने जा रही हूँ इस वीडियो के ज़रिए से, जिसे अपनी ज़िंदगी में आप अप्लाई करें, जिसे आप अपनी ज़िंदगी में, रोज़ की ज़िंदगी में अप्लाई करेंगे तो आप देखेंगे कि आपके घर में आपकी ज़िंदगी में बरकत तो होगी ही साथ साथ आपके घर में माता लक्ष्मी और भगवान विष्णु का स्थायी रूप से वास भी होगा। दोस्तों, शास्त्रों में बताया गया है कि दान करना एक बहुत बड़ा पुण्य का काम होता है। हम ऐसा सोचते हैं कि अगर हमारे पास सौ रुपए हैं, हम दस रुपए दान कर देंगे तो मेरे पास नब्बे ही बचा। लेकिन ईश्वर जानते हैं कि जो लोग दान करते हैं वो नब्बे से नौ सौ होते समय नहीं लगता।
इसलिए हमें हमेशा दान पुण्य करते रहना चाहिए। शास्त्रों में बताया गया है कि आपके घर के आपके घर के द्वार पर कोई भी आए, उसे कभी खाली हाथ नहीं लौटाना चाहिए। मैं ये नहीं कहती कि आप उसे अपना सामान उठा के दे दें या बड़ा सामान उठा कर दे दें। जो भी आपके पास है, उसका कुछ हिस्सा उस व्यक्ति को भी देना चाहिए। इसके साथ साथ ऐसा बताया गया है शास्त्रों में कि हमारे घर की बेटी या नंद जो होती हैं, वो भगवान का ईश्वर का रूप होती हैं। इसलिए उन्हें देने में कभी संकोच नहीं करना चाहिए, उन्हें देने में कभी कोताही नहीं करना चाहिए, कभी भी नहीं सोचना चाहिए कि ये तो रोज़ आ जाती हैं या कभी उनके बारे में बुरे विचार अपने मन में नहीं लाना चाहिए। अपने घर की बेटियों को देने से घर में जितनी बरकत होती है, आप सोच नहीं सकते। आपको दस गुना से भी ज़्यादा लाभ होता है अगर आप अपनी घर की बेटियों को खुश रखते हैं। इसके साथ साथ दूसरी चीज़ यह है कि कभी किसी को दुत्कार कर अपने दरवाजे से नहीं भगाना चाहिए। आपके दरवाजे पर अगर कोई कुछ भी मांगने आया है, आप नहीं देना चाहते, कुछ नहीं देना चाहते तो आप कुछ भी मत दीजिए, लेकिन उसे दुत्कार कर अपने दरवाजे से ना भगाएँ, उसे बुरे शब्द बोलकर अपने दरवाजे से ना भगाएँ। हम नहीं जानते कि ईश्वर किस रूप में आएँगे और किस रूप में हमारी परीक्षा लेंगे, इसीलिए कभी किसी को बुरे शब्द बिल्कुल भी ना कहें। दूसरी चीज़ जो कि है, वो है कि हमें हर वक्त धार्मिक रहना चाहिए। आजकल बड़े सारे टीवी में बताते हैं या टीवी सीरियल्स में, फिल्म्स में दिखाया जाता है कि भगवान जैसी कोई चीज़ नहीं होती और बहुत सारे लोग उसकी तरफ़ बढ़ते जा रहे हैं। पर ऐसा बिल्कुल भी हमें अपने मन में ये विचार कभी भी नहीं लाना चाहिए। या कभी कभी ऐसा होता है कि हमने बहुत पूजा पाठ की, बहुत मन से कोई व्रत रखा, लेकिन उसका फल हमें नहीं मिला, तो उसमें कहीं ना कहीं कोई ना कोई चूक हमारी ही होगी, ईश्वर की गलती नहीं हो सकती। कोई तो ऐसी एक शक्ति है जो हमें हर वो चीज़ दे देना चाहती है जो कि हम दिल से चाहते हैं। इसलिए हमें हमेशा धार्मिक रहना चाहिए और अपने बच्चों में, अपने आगे के ज़िंदगी में हमेशा वही संस्कार डालने चाहिए कि हमें हर वक्त धार्मिक रहना चाहिए और धर्म की बातें करनी चाहिए, चाहे आप जिस भी धर्म को मानते हों। इसके साथ साथ कहा जाता है कि जहाँ पर दरिद्रता होती है, वहाँ पर गरीबी होती है, उस घर में उन्नति तरक्की नहीं होती। तो क्या होती है दरिद्रता? गंदगी। अगर आप अपना घर पूरा अच्छे से साफ कर दें, चमका कर रखें और आप इधर उधर बगल में अड़ोसी पड़ोसी से लड़ाई झगड़ा करते रहें या आपके घर में हर वक्त झगड़ा होता रहे, तो क्या माता लक्ष्मी आपके घर में वास करेंगी? जी नहीं।
आपको अपने अंदर की दरिद्रता, अपने अंदर की गंदगी को भी साफ करना पड़ेगा, तभी आपके घर में माता लक्ष्मी वास करेंगी। आप खुद सोचिए, आप किसी के घर गए हों और वहाँ पे दो लोग आपस में लड़ रहे हों या अड़ोस पड़ोस वालों की बुराई कर रहे हों, तो क्या आपको अच्छा लगेगा सुनने में? इसी तरह जब माता लक्ष्मी आपके घर में पधारती हैं या कोई बड़ा पर्व त्योहार होता है, कोई तिथि होती है और घर में कलेश होता है या लोग आपस में लड़ रहे होते हैं, तो उस घर में उन्नति कभी नहीं होती। उस घर से माता लक्ष्मी सदैव के लिए अपना मुंह फेर लेती हैं। हमें अपने घर के साथ साथ अपने मन को, अपने विचारों को भी शुद्ध रखना चाहिए, साफ रखना चाहिए, ताकि हमारे घर में से हर तरह की दरिद्रता मिट जाए और हमारे घर में हमेशा के लिए उन्नति और तरक्की हो, हमारे घर में स्थायी रूप से माता लक्ष्मी का वास हो। इन चीज़ों के साथ साथ जो हमारे घर में लक्ष्मी रूपक पौधे होते हैं, जिन्हें हम बड़े शौक से लगा लेते हैं, जैसे कि लक्ष तुलसी का पौधा, शमी का पौधा, केले का पौधा, उसकी भी हमें उसी तरह सेवा पूजा करनी चाहिए जिस तरह से हम अपने मंदिर की सेवा पूजा करते हैं। दोस्तों, उन पौधों को केवल अपने घर में लगा देने मात्र से कुछ भी नहीं होता। आप उनकी सेवा करें, उसी तरह उनकी पूजा करें, उसी तरह वहाँ पर सफाई रखें जिस तरह आप अपने पूजा घर की रखते हैं, तभी वो अपनी तरफ लक्ष्मी को अट्रैक्ट करते हैं, तभी आपके घर में खुशियाँ आती हैं। ये बहुत छोटी छोटी बातें हैं जिनका रोज़ की ज़िंदगी में ध्यान रखने से आपकी ज़िंदगी में सुख, शांति, समृद्धि की कमी कभी नहीं होती। आपकी ज़िंदगी से तरक्की, यश आने से कोई भी रोक नहीं सकता। ऐसा करने से आपके वंश तो आगे बढ़ता ही है, उसमें संस्कार भी आता है और इसके साथ साथ आपके पितृ भी प्रसन्न होते हैं। अगर आपके घर में खुशहाली होती है, हर वक्त खुशी का माहौल होता है, लोग एक दूसरे से प्यार करते हैं, तो इससे आपके पितृ प्रसन्न होते हैं। पितृ प्रसन्न होते हैं तो उससे आपकी वंश बेल आगे बढ़ती है, उससे आपकी ज़िंदगी में सुख, शांति और समृद्धि होती है। तो इन छोटी बातों का ख्याल अपनी ज़िंदगी में ज़रूर रखें। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक ज़रूर करिएगा और लोगों में भी शेयर कर कर। धन्यवाद। राधे राधे।